दम्म चक्र प्रवर्तन दिन और अशोक विज्या दश्मी का पर्व पूरे देश में संपूर्ण अक्टूबर माहसे सविधान दिन तक बड़े पैमाने पर और भव्य स्वरूप में मनाया जाता रहा है लेकित कोरोना संक्रमन की वजह से इस वर्ष यह कारेक्रम अब छोटे स्वरूप में गाउगाउ में मनाया जा रहा है इसी कड़ी में भारतिय बौध महसभा ग्राम शाखा सावरी की ओर से धम चक्र प्रवर्तन दिन और वर्षवास समापन का कारेक्रम ग्राम सावरी के बुद्ध विहार में अहुजीत किया गया जिसमें प्रमुकता से आधर्निय भनते बुद्ध किर्ती इनके द्वारा दीप प्रजलन कर कारेक्रम की शुर्वात की गई उसी प्रकार कारेक्रम के मुख्य मार्ग दर्शक इंजिनियर देवेंद्र कुमार इनके द्वारा तथागत गौतम बुद और डॉक्टर बाबा सहब अमभेट कर इनके चाया चित्रों को मालयारपन किया गया कारेक्रम के शुरुवात पुज्य भनते द्वारा त्री शरन पंचशील से की गई इस मौके पर बौद उपासक उपासिकाओं को संबोधित किया गया जिसमें इंजिनियर स्नेहा इन्होंने धर्म सत्ता और राज सत्ता के महतों को बताया कहा जिस समाच की राज सत्ता होती है उसी समाच का धर्म फलता और फूलता है इस करेक्रम के मार्दर्शक और अध्यक्ष इंजिनियर देवेंदर कुमार भारते बौद महसभा तालुकर शाका अध्यक्ष यहाँ थे उन्होंने अपने मार्दर्शक में बताया कि डॉक्टर बाबा साहब अंबेटकर इनके अंदोलन को सही माइने में अगर किसी ने समझा है तो वहाँ मान्यवर कांशिराम सहाब है उन्होंने समाच को राश्ट्य स्तर पर संगटीत करने का काम किया साथ ही बौद समाच ने डॉक्टर बाबा साहब अंबेटकर के कारवे को आगे बढ़ाने की बात पर जोड़ दिया इस करेक्रम में भारतिय बौद महासभा के तालुका शाखा से तालुका महासच्यू डॉक्टर भासकर रायकर इन्होंने बुद्धीजम और दूजरे धर्वों की तुलनात्मक पढ़ाई करने की अपील की वही तालुका कोशद्यक्ष रंजीत वासनिक इन्होंने भी हुक्मरान बनने की अपील की और कहां हुक्मरानों की कोई समस्या नहीं होती भारतिय बौद्ध महासफार रावनवाडी सरकल से योगेंद्र शहरे और अजय डोंगरे यह उपस्तित थे उसी प्रकार दाथिंग एक सोच यूटूब चैनल के चीफ एडिक्टर संदीप आनंद सामाजी कारेकरता पराग महेंद्र समाजी कारेकरता अजीट थवरे इनके उपस्तिती में कारेकरम सफलता पुर्वक संपन हुआ इस कारेकरम का आभार प्रदर्शन ग्राम शाखा सावरी के अध्यक्ष महेंद्र डाहाट इन्होंने किया बहुजन विचारधारा को घरघर तक पहुचाने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें और बेल आइकन की घंटी दवाना ना भूले